गुजरात केम छोट बस तो फिर मज़ा आजाना चाहिए याड तरीक को गुजरात को क्या चाहिए? क्या चाहिए? बिजली मुफ चाहिए? बस तो फिर याड तरीक याद रिखिये और आपने जो प्यार मुझे दिया है खेलते हुए मैं वो ही चाहूँगा कि आज वैसा ही प्यार मुझे दुवारा मिले अब मैं जब गुदरात में आया हूँ बहुत शुक्रिया आपका और उमीद करता हूँ कि आपकी सेवा के हम काबिल बने और आपके किसी काम आ सके जी राष्टिय संजोजे कामाने पार्टी और देश के सबसे करांतिकारी मुख्य मंत्री दिली अरविन के धिवाज भारात माता की आज मेरे साथ मेरे छोटे भाई भगवंत मान जी आये हैं पंजाब के मुख्यमंत्री और हमारे देश के क्रिकेट के सुपरस्टार हर्भजन सिंग भज्जी और युवाओं के दिल की धड़कन रागव चड़ा जी दोस्तों ये वाला चुनाव बहुत जरूरी चुनाव है अपने लिए अभी तक 27 साल तक हम रोते रहे रोते रहे अपने पास कोई विकल्प नहीं था मैं गुजरात में बहुत घूमा हूँ सारी गुजरात की जनता दो चीजों से परेशान है महंगाई और बेरोजगारी बैंजी ठीक क्या रहूं महंगाई और यह ना बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा औरतों को बरदाश्ट करना पड़ता है आदमी हर महीने तंखा अपनी औरत के हाथ में लाके रख देता है पंदरा दिन में पैसे खतम हो जाते हैं फिर समझ नहीं आता घर का खर्चा कैसे चलाएं तो सबी महिलाओं को बेहनों को माताओं को मैं तीन गारिंटी दे रहा हूं आपके घर की बिजली मुफ्त कर दूंगा बिजली का बिल देने के जरूरत नहीं है फाइदा होगा नहीं होगा दो तिन अजार रुपे महीना तो बच जाएंगे हर महीला को हर महीने हजार अजार रुपे उसके अकाउंट में डिल वाएंगे तो आपके घर में मानने दो महीला हैं बहु है सास है या तीन है बहु है सास है बेटी है तो तीन अजार रुपे मिलेंगे, दो अजार, हर महिला को अलग-अलग अजार अजार रुपे मिलेंगे फाइदा होगा नहीं होगा? तीसरी बात, आपके बच्चे जिस स्कूल में बढ़ते हैं वो स्कूल वाले अनाप्शना फीस बढ़ा देते हैं जब मर्जी फीस बढ़ा देते हैं मैं गारंटी देके जा रहा हूँ पांच साल किसी स्कूल को फीस नहीं बढ़ाने दूँगा दिल्ली में पिछले साथ साल से फीस नहीं बढ़ाने दी इनकी गुंडा गर्दी, बंद गर्दी, प्राइविट स्कूल वालों की यहां भी कर देंगे मैलाओं को फाइदा होगा नहीं होगा जितने मेरे बेरोजगार भाई खड़े हैं बहुत सारी युवा खड़े हैं आप जब भी पेपर देने जाते हो पेपर भूट जाता है ये बीजेपी वाले इनके मंतरी ये लोग ये लोग सारे पेपर बेचने में शामिल है हमारी सरकार बनेगी पेपर भूट नहीं देंगे एक साल के अंदर सारी सरकारी भरतियां पूरी कर देंगे दूसरी बात आपके लिए रोजगार का इंतिजाम करेंगे और जब तक रोजगार का इंतिजाम नहीं होता प्लान नहीं है उनसे पूछो 27 साल क्या क्या वो केवल केजरी वाल को गालियां देते हैं केजरी वाल को गाली देने से पेट तो नहीं बरता पेट तो तभी बरेगा जब आधमे दो पैसे आएंगे आधमे दो पैसे तो केजरी वाली देगा बीजेपी वाले तो नहीं देने वाले तो यह परिवर्तन का टाइम है उपर वाले ने आम आदमी पार्टी बेजी है सारे जने मिलके इस बार जाडू का बटन दबाओ और जाडू चलाओ भारत मौदादी एक आदमी मिला मैंने उसको पूछा किसको वोट दोगे तो बोला जाडू को मैंने का क्यूं भाजपा को क्यूं नहीं बोला सर भाजपा को वोट देने से कोई फायदा नहीं है आपको वोट देंगे तो बिजली मुफ्त हो जाएगी होईगी की नहीं होईगी मेरे को एक महिला मिली मैंने उसको पूछा किसको वोट दोगे बोले सर आपको मैंने का क्यूं कहते हैं आप हजार रुपे महिना दोगे हैं महिला को मेरे को एक और आदमी मिला उसने भी बोला आमादमी पार्टी को मैंने पूछा क्यूं क्याता सर मैंने इंटरनेट पर पढ़ा था आपने दिली में प्राइवेट स्कूल वालों को ठीक कर दिया फीस नहीं बढ़ाने दी प्राइवेट स्कूल की गुजराद में भीस मत वोट देने से ओर वोट देने से कोई फायदा निया भूंदागर्दी मिलेगी गाली गलोष मिलेंगा और कुछिनी मिलने वाला बाज़पा को वोड़ देने से ये चुनाव आपका भविष्य बना सकता है ये चुनाव गुजरात का भविष्य बना सकता है गुजरात का भविष्य बदल सकता है अभी तक अपने पास कोई विकल्प नी था ठीक ठीक है रहो ना अभी तक vote डालने जाते थे यह दोनों मिली हुई थी पार्टियां इस बार उपर वाले ने विकल्प बेजा है उपर वाले ने जाडू चलाई है उपर वाले का इशारा समझो और सारे जने मिलके इस बार अपने लिए अपने परिवार के लिए जाडू का वोट दो बाना जाडू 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 रागो भारत माता की आम आदमी पार्टी पूरे गुजराप में जहां जहां जा रही है वहाँ बस एक ही नारा सुनाई देता है केजरिवा लावेच है परिवर्तन लावेच है सारे जने इस बार परिवर्तन के लिए वोट देना गुजरात में भी दिन्ली की तरह और पंजाब की तरह सारे परिवारों को गुजरात के मुफ्त बिजली मिलेगी सब को विश्वस्तर ये शिक्षा मिलेगी सब के घर के बड़े बुजर्गों को बड़िया इलाज मिलेगा बड़िया अस्पतान मिलेगे गुजरात में हर जगा महुला क्लिने खुलेंगे सारी महिलाओं को हर मही में गुजरात की केजरिवा सरकार एक हजार रुपे की आर्थिक मदद देगी एक हजार रुपे की और गुजरात के सबी उभाओं को रोजगार और जब तक रोजगार नहीं तब तक तीन हजार रुपे का बेरोजगारी बत्ता मिलेगा सब को मिलेगा साथियों इस बार सारे जने 27 साल पुरानी एहंकारी और भरस्ट भाचपा सरकार को उखाड फेकना और आम आदमी आम उरत की सरकार जडु वाली सरकार केजरिवाल सरकार गुजरात में बनाना साथियों ये देखो सबूत लेके आये हैं ये भगवनतमान साथ अपने साथ पंजाब के लोगों के बिजली के बिल लाए हैं ये देखो पक्की कारंटी हैं ये कोई अनूप सिंग हैं अमरिच सर में रहते हैं इनका बिजली बिल जीरो ये एक और भाई साथ हैं निर्मल सिंग इनका भी बिजली बिल जीरो ये जीरो बिजली बिल पंजाब के देख ला ऐसे ही तुमारे पास में आया करेंगे जीरो बिजली बिल जीरो बिजली बिल ये पक्की कारंटी है पक्की कारंटी है गुजरात में एक मार्च के बाद आपका बिजली का बिल जीरो आया करेगा जिस जिसको जीरो बिजली का बिल चाहिए सारे जने जालू पे बटन दबा देना चाहिए कि नहीं चाहिए और सारे सर्वे में अब आ रहा है आमाद्मी पार्टी की सरकार बन रही है बीजेपी जाए इच्छे आमाद्मी पार्टी आवे इच्छे पंजाब ना मुख्यमंत्री आपनी वच्छे पदारी चुक्या छे अब आत्मी पार्टी ना राश्प्रिय संयो जग अने दिल्ली ना यसस्वी मुख्यमंत्री मान्निय श्री अर्विन केजरिवाल जी तेमच पंजाब ना मुख्यमंत्री मान्निय श्री भगवंत्मान जी आपनी वच्छे